परम पूज्य सदगुरुदेव जी, मानव समाज के प्रबल प्रेरणा स्रोत वंदनीय संत समाज, सत्संग सरिता में निमज्जन कर रहे आत्मीय बंधुओं, ममतामयी माता एवं बहनों, श्री KABIR आश्रम भैंसमुंडी के तत्वाधान में त्रिदिवसीय सत्संग समारोह का आज पहले दिन की दूसरी सभा चल रही है। सत्संग का आयोजन यहाँ किया गया है। सत्संग सिर्फ और सिर्फ मनुष्यों के लिए है। आपने कभी न सुना होगा, नहीं देखा होगा कि मनुष्य के अलावा और जितने भी प्राणी हैं, कभी किसी की कोई गोष्ठी हो, कोई अच्छी बातों को लेकर चिंतन चल रहा हो, या और ऐसी कोई बात हो, ऐसा नहीं होता। सत्संग का आयोजन कहीं पर सेमिनार या और कुछ होता है, जो कुछ होता है मनुष्य के लिए, ये सत्संग की आवश्यकता मनुष्य को पड़ती है, अन्य प्राणियों को नहीं। जो भी जीवन में उत्कृष्ट काम करता है, अच्छा काम करता है, वो व्यक्ति अच्छा कहलाता है। दूसरी बात, हम लोग देखें कि मनुष्य के अलावा अन्य जानवर, अन्य जीव जंतु के लिए न कोई थाना है, न कचहरी है। जितने भी थाना कचहरी यों तो जितने भी हैं मनुष्य के लिए है। मनुष्य में अच्छा बनने की भी संभावना है और बिगड़ भी सकते हैं, दोनों चीजें हैं। आप जब अच्छा कर्म करते हैं तो स्वाभाविक आपके जीवन में उसका सुखद परिणाम आता है। आदमी यदि वर्तमान में भी प्रेजेंट में अशांत है, दुखी है, उसके अंदर में पीड़ा है, कसक है, दर्द है, इसका मतलब साफ सिद्ध है कि आप अच्छा कर्म नहीं कर रहे हैं और जीवन में सुख शांति या मन चैन का साम्राज्य है जीवन अच्छा से सहजता से बीत रहा है, इसका मतलब है आप अच्छा कर्म कर रहे हैं। तो ये सत्संग जो हम आयोजन करते हैं, इतनी बड़ी हम काम कर रहे हैं, इतनी आप सबकी गाढ़ी कमाई जो लगी हुई है, ये सिर्फ और सिर्फ मनुष्य के लिए है। सत्संग करते हैं, भजन करते हैं, अच्छे विचारों में जब हमारा मन रमता है तो जीवन में सद्बुद्धि आती है, सत्संग से सद्बुद्धि आती है। ये परिवर्तन का जगह है। भूल चूक या और कोई गलतियां होती है, उन्हीं को सुधारने की जगह है। यहीं पर हमें जीवन निर्माण की बातें सुनने को मिलती है। यहीं पर मनुष्यों को संतों के ज्ञान की बातें चोट करती है। अपनी अच्छाई और बुराई को समझने का यही जगह। जैसे हम शीशा के पास होते हैं तो हमारा चेहरा दिखता है साफ साफ, जैसे हमारे चेहरे बाल बिखरे तो बाल बिखरे हुए नजर आती है। वैसे ही जब हम सत्संग में जाते हैं, सदगुरु संतों के सानिध्य में जाते हैं, उनके चरण शरण में हम जाते हैं, तो हमारे अंदर की बुराइयां दिखती है और उन्हीं बुराइयों को, उन्हीं कमजोरियों को जो दूर कर ले वही सच्चा इंसान है। मनुष्य के रूप में तो सब दिख रहे हैं, आकार में, प्रकार में, लेकिन मनुष्यता बहुत कम लोगों के अंदर है। मनुष्य के रूप में दिखते तो बहुत हैं, लेकिन मनुष्यता की बुद्धि बहुत कम लोगों में। आज हम देखते हमारे इस भारत देश की दयनीय दशा देखें, एक दिन भी का ऐसा समाचार न्यूज़ चैनल नहीं होगा जिसमें माँ बहनों के बलात्कार, छेड़खानी, चोरी, हत्या, लूट की वारदात की घटनाओं न घटती हो। ये भारत देश धर्म की नगरी, हमारे पूर्वजों के जो उच्च आदर्श, अनेकों ऋषि मुनि हुए, इस भारत देश अनेक वीर शहीद हुए। हमारे पूर्वजों ने जो रास्ता दिखाया, जो उन्होंने करके दिखाया, या ये भारत मां भारती दो ढाई सौ वर्षों से फिरंगियों के गुलाम थे हम लोग। भारत के वीर जवानों को, कुछ लोगों को सूझ हुई कि हम लोग अपने ही देश में, इसी देश के वसिंदे होकर भी गुलामी की जिंदगी जी रहे हैं। कुछ लोगों के मन में क्रांति की आग लगी और इस भारत देश की आजादी के लिए कूद पड़े। कितने नौजवान जिसकी मूंछ और दाढ़ी की रेग भी नहीं आई थी, फांसी के फंदे में हंसते हंसते झूल गए। उसका रीजन, उसका कारण ये ही है कि आने वाली मेरी संतान सुखद और सुंदर जीवन जी सके।
मैं आप लोगों से पूछता हूं, क्या जो हमारे जो महापुरुष हुए इस भारत की आजादी के लिए अपने प्राणों की आहुति दिए, बलिदान किए, क्या उनको जिंदगी जीने का शौक नहीं था? क्या अपने माँ बाप और अपने फैमिली के बीच में रहकर क्या वो जीवन जीना नहीं चाहते थे? चाहते थे। लेकिन हम लोगों के लिए हमारे संत और गुरुजनों को देखें, इतनी कड़ाके की ठंडी पड़ी, हड्डी गला देने वाली ठंडी, फिर भी हमारे संत गुरुजन pryagraj से चलकर यहाँ आए। क्या कुछ चंद रुपए और पैसों के लिए? मुझे तो इतना विश्वास है कि हमारे संत गलियों में, गांवों में, जहां जहां जाकर सत्संग नहीं करते, अपने आश्रमों से कहीं बाहर भी नहीं निकलेंगे। मुझे विश्वास है आप लोग दाल भात रोटी सब्जी बनाकर जरूर उसके पास जाओगे। लेकिन संतों की अहेतु की कृपा, संतों की असीम अनुकंपा हमारे ऊपर बरस रही है। संत गुरुजन आकर हमें उपदेश देते हैं, जगाते हैं कि जागो। लेकिन तो हम तो अज्ञान की नींद में, अविद्या की नींद में घर्राटे भर रहे हैं, कुंभकर्णी नींद में हम सोए हुए। आखिर जगेंगे कब? जिंदगी के समय बीतते चले जा रहे हैं, एक एक सेकंड, एक एक मिनट, हर घड़ी हर पल एक एक सांस निकल रही है, सांसें कम हो रही है, जिंदगी कम होती जा रही है, समय घटता जा रहा है, लेकिन हमारे अंदर वो चिंतन और विचार ही नहीं आता कि हम अपने जीवन को, अपनी जिंदगी को खुशनुमा बनाएं। बहुत कम लोगों के अंदर ये सोच आती होगी, ये समझ होगी, और ये समझ है कि कभी हम अपने जीवन को भी सजाएं। देखिए, हम लोग जब कहीं बाहर जाते हैं या कोई फंक्शन में शामिल होने जाते हैं, तब कितने शरीर को सजा धजा कर निकलते हैं। कोई फेयर एंड लवली लगाता है, कोई फेयर एंड हैंडसम लगाता है, कोई ब्यूटी पार्लर हो आते हैं। ये फेयर एंड लवली और फेयर एंड हैंडसम आपके स्क्रीन को, आपके चेहरा को कुछ देर चमकाता है। तो जब हम बाहर जाते हैं तो अच्छे से सजते हैं, धजते हैं, शीशा को चारों तरफ शरीर के घुमा घुमा कर देखें, कहीं कोई फर्क तो नहीं रह गया। तब कहीं घर की दहलीज से हम अपने कदम बाहर करते हैं। मेरे प्यारे साथियों, माताओं, बहनों, वैसे ही अपनी जिंदगी को भी सजाने की सोचें, अपने जीवन के अवगुणों को निकालने का प्रयास करें, तो आपके जीवन में चार चांद लग जाएंगे। जितनी भौतिक हानि जितनी भौतिक चीजों में घाटा जब होता है, आदमी माथा पकड़ लेता है कि मेरे ये नुकसान हो गया, वो बर्बाद हो गया, ये हानि हो गई। होना भी चाहिए, लेकिन भौतिक हानि, भौतिक सुख सुविधाओं की हानि, हानि महसूस होती है। पूरी जिंदगी का व्यापार घाटे पे चल रहा है, ये हमको हानि महसूस नहीं होता। भौतिक चीजों की लाभ हानि के तो आप भरपाई कर सकते हो, लेकिन अपने जीवन की आध्यात्मिक जो हानि होती है उनकी भरपाई कर पाना बड़ा मुश्किल सा लगता है। और धीरे धीरे जिंदगी का समय आपकी मुट्ठी से खिसकते जा रहा है। हम सोचते हैं हमारी उम्र बढ़ रही है, बच्चों बच्चों के जन्मदिन मनाते हैं, अरे मेरे बेटा इतने साल का है, बेटी इतनी साल की हो गई। आपके बच्चे की उम्र घट रही कि बढ़ रही है? आपकी जिंदगी घट रही कि बढ़ रही है? घट रही है। दिनों दिन दिनों दिन आप मौत के करीब होते जा रहे हैं। और एक दिन ऐसा आएगा कि आपके हरे भरे परिवारों को, इस भव्य मकानों को, बड़ी बड़ी इमारतों को, दुनिया के सारे ऐश्वर्यों को छोड़कर आप सिर्फ और सिर्फ मरघट के मुसाफिर हो। उन दिनों को, उन समयों को अभी से आप याद करना सीखें। और संत गुरुजन तो हुंकार भर रहे हैं, आवाज दे रहे हैं, समझना हमें है। एक कहानी कहूंगी फिर बात समाप्त करूंगा। बोलिए सदगुरुदेव की दो दोस्त थे, थोड़े ध्यान से सुनेंगे आप लोग। दोनों दोस्त रास्ते रास्ते चल रहे थे। एक दोस्त के कंधे पर ऐसे झोला लटका हुआ था। उसका एक दोस्त दूसरे दोस्त से तीन क्वेश्चन करते हैं। पहला क्वेश्चन करते हैं कि यदि तुम ये बता दो कि इस मेरे झोले में क्या है तो सारे अंडे तुम्हारे। क्या कहते हैं? यदि तुम ये बता दो कि मेरे इस झोला में क्या है तो सारे अंडे तुम्हारे। दूसरा क्वेश्चन कर दे, यदि तुम उसकी संख्या बता दो, गिनती बता दो तो आठों अंडे तुम्हारे। तीसरा और अंतिम प्रश्न करते हैं कि यदि तुम ये बता दो ये अंडा किस जानवर का है तो मुर्गी भी तुम्हारे। उसका दोस्त कहता है कि अरे भाई साहब तुम्हारे सवाल भी बड़े अटपटे हैं जी, कैसे कैसे तुम क्वेश्चन करते हैं मुझे समझ में ही नहीं आता। शायद आप लोगों को समझ आ गया हो। इस झोला में क्या है बता दो तो सारे अंडे तुम्हारे अंडे ही हैं। उसकी गिनती बता दो, उसकी संख्या बता दो तो आठों अंडे तुम्हारे आठ ही अंडे हैं। ये अंडा किस जानवर का है तो मुर्गी भी तुम्हारे, आपके मगर लोग भैंस मुर्गी में कोई मुर्गा अंडा तो नहीं देता है ना। तो उसकी बातें उसी में, क्वेश्चन उसी में आंसर पूरा छिपा हुआ है, बात एकदम स्पष्ट है। ऐसे ही संत गुरुजन जब हमारे बीच, हमारे समीप, हम लोगों के पास जब आते हैं तो अपनी जीवन की साधना की, तपस्या की सारी निचोड़, सारी अनुभव की बातें ज्यों के त्यों आप लोग हम लोगों के पास रखते हैं, कभी दुराव और छिपाव नहीं करते हैं। इसलिए आप सब संतों के चरणों में उनके चरण शरण में ऐसी निष्ठा और लगन लगाए रहें। यही मैं आप लोगों के लिए मंगल कामना करता हूँ। बोलिए सदगुरुदेव की जय।
देखिए, जीवन में वही व्यक्ति सुखी होगा जिसके पास समझ होगी। क्या समझ? सद्बुद्धि। धनी आदमी इससे बहुत दूर रहेगा सुख से। पढ़ा लिखा आदमी भी हो सकता है दूर रहे, विद्वान आदमी वो भी दूर रहे। सुखी कौन हो सकता है और कौन होता है? जो समझदार होता है। इसलिए हमको जो मनुष्य का जीवन मिला है वो समझदार होने के लिए मिला है। समझदारी नहीं है इसीलिए हम दुख का अनुभव करते हैं। देखिए, गर्मी का मौसम आता है, ठंडी का मौसम आता है, बारिश का मौसम आता है। गर्मी किसे पसंद है? किसी को पसंद नहीं है। ठंडी, ठंडी भी किसी को पसंद नहीं है। बारिश, बारिश भी किसी को पसंद नहीं है। लेकिन यह हकीकत है, यदि गर्मी ना हो, ठंडी ना हो, बारिश ना हो तो हमारा जीवन भी नहीं रहेगा। इसलिए इन तीनों को सहना ये हम लोग का कर्तव्य है, इसी पर जीवन आधारित है। इसी प्रकार हम जब भी सुखी होंगे तो हमारी समझदारी की वजह से, सद्बुद्धि की वजह से। अब ये क्या है सत्संग, यहीं से सद्बुद्धि मिलती है, समझदारी मिलती है। जिसमें थोड़ी भी अकल है वो यहां से समझदारी लेकर चला जाता है, सद्बुद्धि लेकर चला जाता है और अपने जीवन को कल से बेहतर बनाने का काम करता है। आइए और सुनते हैं। हमारे बीच विराजमान है श्रद्धेय संत श्री गुरुक्षेम साहब जी। आप सभी करवर्त प्रार्थना है कि आप अपने अमूल्य विचार से हम सबको लाभान्वित करने की कृपा करें। प्रेम से बोलिए सदगुरु कबीर साहेब की जय।
अर्चनी अर्चनी वंदनी मुद मंगलमय संत समाज, सम्मानित सत्संग प्रेमी बंधुओं एवं श्रद्धामती देवियों, सुख और दुख कैसे होते हैं, कुछ कुछ इस पर चर्चा भी श्रवण किए। इसी क्रम को लाइए और आगे बढ़ाते हैं। किसी ने कहा है, यहाँ नेकी बदी दो रास्ते हैं, यहाँ नेकी बदी दो रास्ते हैं, गौर से सुन लो, मगर चलने से पहले सोच लो, अंजाम क्या होगा, भलाई कर भला, बुराई कर बुरा होगा। सज्जनों, सुख और दुख हम जैसे करते हैं उसके अनुरूप हमें सुख और दुख होता है। इतना नहीं, जैसे करते हैं और जैसे सोचते हैं दोनों पर निर्भर करता है। सोचने मात्र से सुख होता है और सोचने मात्र से दुख भी होता है। काम वही करते हैं, लेकिन कहीं दुख हो जाता है और कहीं सुख होता है। इसको हम दो भागों में ठीक से बांटें। एक को कहा जाता है सकारात्मक सोच, पॉजिटिव थिंकिंग। दूसरा है नकारात्मक सोच, निगेटिव थिंकिंग। जिस व्यक्ति को या जिस व्यक्ति के पास सकारात्मक सोच है उसका काम बहुत जल्दी बनता है, और जिसका सोच निगेटिव है उसका काम कभी पूरा नहीं होता है। जो आदमी सकारात्मक सोचेगा निश्चित है वो आदमी सफल होगा और उसका कार्य भी सिद्ध होगा। किसी व्यक्ति को आप गलत निगाह से देखेंगे, किसी काम को करने के लिए आप हिचकिचाएंगे, किसी काम के करने से पहले आप डरेंगे, तो वो काम नहीं होगा, वो काम में आप सफल नहीं हो सकते। यदि आपको अपने जीवन में किसी भी काम में या किसी भी दिशा में सफलता चाहिए तो सकारात्मक सोच चाहिए। कुछ लोग सोचते हैं कि ये का, कोई भी काम बताओ तो कहते ये काम मुझसे नहीं हो पाएगा। ठीक है, किसी के शरीर में कोई तकलीफ है, कोई अंग कमजोर है, कोई बीमार है, तो वो तो ठीक है कि नहीं कर पाऊंगा। लेकिन कुछ लोग काम करने से पहले ही सोच लेते हैं कि ये काम मैं नहीं कर पाऊंगा। जैसे उदाहरण दूं, जैसे ALLAHABAD में, नयापारा आश्रम में, सूरत आश्रम में बृहद रूप से सदगुरु श्री अभिलाष साहब जी द्वारा ध्यान शिविर का कार्यक्रम होता है, आज भी चलता है वो। कुछ लोगों को कहा भाई ध्यान शिविर में आना, कितने घंटा बैठना पड़ेगा साहब? आठ घंटा बैठना पड़ेगा, काम धाम कुछ नहीं करना है, आठ घंटा आपको बैठना है। तो कहे पहले ही कह देते ये काम हमसे नहीं होगा साहब। अरे भाई कोई आपको मेहनत का काम बताया जा रहा है क्या? या आपको कोई तकलीफ हो, आपको शारीरिक तकलीफ हो तो नहीं हो पाएगा, लेकिन आदमी पहले ही हार मान जाता है। तो ऐसे आदमी कभी भी वो किसी भी दिशा में आगे नहीं बढ़ सकता है। इसके लिए एक ऐसी सोच चाहिए कि जब सब लोग कर रहे हैं, मान लीजिए यहीं पर 90% लोग जमीन पर बैठे हैं, 10% लोग कुर्सी पर, 10% लोग कुर्सी पर बैठे हैं, और कुछ लोग कहते हैं नहीं भाई मैं तो नहीं बैठ पाऊंगा। पहले ही मान लिया, अरे कुछ देर तो बैठ के सही दिखाएं, आपको तकलीफ होगी तो आप चेयर पर चले जाएंगे, लेकिन नहीं, पहले ही मान लेते हैं कि मैं नहीं बैठ पाऊंगा, तो वो आदमी कभी बैठ भी नहीं सकता है। गुरुदेव जी एक उदाहरण दिया करते थे। अयोध्या में एक बार, अयोध्या में से दो छावनी है, एक छोटी छावनी के नाम से जाना जाता है एक मंदिर को, और एक मंदिर को बड़ी छावनी के नाम से जाना जाता है। बड़ी छावनी के महंत बैठे थे, उधर से लोग, मजदूर लोग हर दिन जाते थे। उसी क्रम में एक दिन जाते हुए देखा तो वहां के महंत तो सोचे कि काम करने जा रहे हैं, रोज जाते हैं। कुछ ही देर बाद, दो घंटे के लगभग बाद वो लोग वापस आ गए। महंत ने सोचा कि ये लोग क्यों लौटा है, जरा पूछे तो कुतूहलवश। महंत बाहर निकले, भैया रुको रुको, क्यों नहीं आज कैसे लौट आए, क्या हो गया, काम पर क्यों नहीं गए? कहे महाराज जी हम लोग तो काम पर गए थे, लेकिन किसी कारणवश आज हम लोगों को काम नहीं मिल पाया, इसलिए लौट आए। महंत ने कहा ठीक है। महंत ने कहा ठीक है, काम नहीं मिला तो हम काम बता दें, कर पाओगे? सभी ने कहा कि ठीक है महाराज जी करेंगे, मजदूरी आपको जितना वहां मिलता था उतना ही देंगे। दो घंटा बीत गया वो उसकी चिंता मत करना, जितनी मजदूरी तुमको आठ घंटे में मिलती थी उतनी मजदूरी मैं छह घंटे में दूं, छह घंटा काम करने पर दूंगा। सभी तैयार हो गए, बैठ गए। <clears throat> कहे महाराज जी बताइए काम। महाराज ने कहा कुछ काम नहीं है, भगवान का मंदिर है, उस मंदिर के सामने भगवान के सामने बैठ करके केवल राम राम जपना है, कोई खास काम नहीं है, केवल राम राम जपना है। शुरू में तो सोचा कि बहुत अच्छा काम है भैया, तो कोई कुछ मेहनत नहीं है, बैठ करके राम राम जपना है। एक घंटा जपा, एक आदमी उठ करके चला गया, अरे भैया अभी तो पांच घंटा और जपना था तो, तो हमारा पैर टूट जाएगा। वो उठ करके चला गया। दूसरा भी ऐसे थोड़ा डेढ़ घंटा, तीसरा कुछ दो घंटा, ऐसे करते करते तीन घंटे के अंदर सब लोग वहां से रफू दफा हो गए। कहे क्यों? क्योंकि कभी एक तो पहली बात अभ्यास नहीं, और दूसरी बात श्रद्धा नहीं, तो वो काम कभी सफल नहीं हो सकता। श्रद्धा और विश्वास, साथ साथ लगन, ये सारी चीजें जब होगी तब कोई काम में सफलता मिलती है। तो मैं कह रहा था कि सुख और दुख मान्यता पर निर्भर करता है। जो आदमी सकारात्मक सोचता है वो आदमी किसी भी दिशा में जल्दी सफल हो जाता है, और नकारात्मक सोच वाले कभी भी सफल नहीं होता। इसलिए हम किसी के प्रति, किसी का व्यक्ति के प्रति गलत ना सोचें, हर आदमी के प्रति भला ही सोचें। हमारे ऋषि क्या कहते हैं? वसुधैव कुटुंबकम, पूरा संसार जो है हमारा कुटुंब है और वो सब लोग सुखी रहें।
इस प्रकार सोचेंगे। ये नहीं कि हमारे जाति को लोग, साहू लोग सुखी रहें, मरार लोग दुखी रहें, यादव लोग दुखी रहें, सतनामी दुखी रहें, या मुसलमान दुखी रहें, हमारे ऋषि ये नहीं कहते। सब लोगों के सुख की कामना करते हैं। जो इस प्रकार सोचता है, सबको अपना कुटुंब समझ करके सबका सुख की भावना रखता है, वो आदमी स्वयं सुखी होता है और वह दूसरे का सुख देने का कारण बनता है। उसके लिए हम एक उदाहरण और देखें। लगन चाहिए। हम किसी दिशा में जब काम करते हैं तो लगन पूर्वक यदि हम करते हैं तो निश्चित है सफल हो जाएंगे। जैसे जो आदमी लगन पूर्वक काम करता है कैसे सफल होता है? कहा जाता है जो आदमी मन में निश्चय होगा कि ये काम करने से मेरा लाभ होगा। आप लोग जानते हैं जो माला फेरते हैं ना, कोई भी काम करते रहते हैं, माला फेरते रहते हैं, राम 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 राम, गुरु गुरु, या मुसलमान लोगों लोग भी माला फेरते हैं, उनकी रुद्राक्ष की या कंठी की माला नहीं होती, उनके एक पत्थर जैसे माला होता है उसका फेरते हैं उस, तो वो लोग भी फेरते हैं। कुल मिलाकर के एक निष्ठा बन जाती है, तब काम सफल हो जाता है। मतलब कोई अन्य चीज सोचने की शक्ति को हटा करके उसी में ही अपने मन को रमाते हैं। एक किसान, चाहे वो गर्मी हो, ठंडी हो, बरसात हो, उसको नहीं देखता है, मात्र क्या दिखाई पड़ता है उनको कि मेरा फसल, मेरा फसल देखता है। मसा, मतलब पानी की आवश्यकता है फसल में तो वो उसको वर्षा हो रहा है तो पर भी वो चला जाता है मेड़ बांधने के लिए। यदि आवश्यकता नहीं है और बारिश हो रही है तो मेड़ फोड़ने के लिए चला जाता है। ठंड कितनी भी ठंडी हो वो गेहूं सिंचाई के लिए चला जाता है, और कुछ सिंचाई के लिए ठंडी है फिर भी पानी में काम करता है। कितना भी जेठ की दोपहरी में वह खेत चला जाता है। कुल मिलाकर के उनको सो, वो उनकी सोच में क्या है, केवल मेरा फसल सुरक्षित रहे, शरीर को नहीं देखता। तो ऐसे आदमी सफल हो जाता। एक दुकानदार ये सोचे कि अभी तो ग्राहक नहीं आए होंगे, ग्राहक आएंगे तब खोलूंगा दुकान, अभी तो है नहीं, थोड़ा देर घूम लेता हूं, तो उसका दुकान सही नहीं चलेगा।
उसको केवल अपना सामान बिक्री दिखाई पड़ता है। जिस आद, जो आदमी लग करके कहीं काम करता है वो सफल होता है। इसलिए हम लगन पूर्वक करें। देखिए मुसलमानों को देखिए, जब उसका नमाज अदा करने का समय आता है तब वो कहीं भी चद्दर बिछा करके नमाज अदा कर देता है, वह नमाज पढ़ने लगता है। तो कहने का मेरा तात्पर्य कि हम किसी भी दिशा में सफलता चाहते हैं तो लगन पूर्वक उस दिशा में काम करें, निश्चित है सफलता मिलेगी। कहा जाता है कि एक बार एक संगीतज्ञ भजन गा रहे थे, संगीत से सुरीली आवाज निकाल रहे थे। दूसरे ने सोचा कि इस प्रकार काश मैं भी ऐसा गाता तो मुझे भी लोग फूल माला पहनाते, मेरी भी वाह वाह होती, मेरी भी जय जयकार होती। सोचता रहा, सोचता रहा, कार्यक्रम बंद हुआ। गायक के पास पहुंचा और कहा कि गायक से कि आपके समान मैं भी एक अच्छा गायक बनना चाहता हूं। तो गायक क्या उत्तर देते हैं? आप बन सकते हैं, ये कोई बड़ी बात नहीं है, आप मुझसे भी अच्छा गायक बन सकते हैं। बस 30-35 साल तक लगातार उस दिशा में प्रयास करते रहे, आप गायक बन सकते हैं। वो आदमी सोचा कि 30-35 साल यह मुझसे नहीं होगा। तो किसी दिशा में यदि आप सफलता, आपको सफलता चाहिए तो उस दिशा में लगातार प्रयास करना चाहिए। कोई गाते हैं, कोई बजाते हैं, कोई खेल में, कोई क्रिकेट में, कोई और किसी दिशा में, कोई व्यापार में सफल होते हैं, इसका मतलब वो लग करके करते हैं। जो आदमी लग करके करता है वह सफल होता है। सज्जनों, ऐसे ही मन हमारा इतना बिगड़ा हुआ है और उस मन को सुलझाने के लिए हम सब लोग प्रयास करते हैं। मन को सुलझाने के लिए हम लोग प्रयास करते हैं और इसीलिए यहाँ आए भी हैं। सत्संग में और क्या बताया जाता है? सत्संग में बताया जाता है कि हमारा जो जीवन जीने की शैली है, उसमें और परिवर्तन आ जाए, उसमें और निखार आ जाए और हमारा मन हमारे बस में हो जाए। तो मन को बस में करने के लिए जब कोई कहा जाता है तो कहते ये काम हमसे नहीं हो पाएगा। जो पहले ही सोच लेते हैं वो काम कैसे कर पाएगा? सकारात्मक सोचें। जब और लोग अपने मन को बस में कर लेते हैं तब उनका काम सफल हो जाता है। तो मेरा बस, मेरा मन इतना चंचल है, वह कैसे शांत नहीं होगा? मेरा भी मन शांत हो सकता है। बस उस दिशा में निरंतरता चाहिए, लगन चाहिए, उत्साह चाहिए। जो आदमी कभी ऐसा नहीं सोचता है वो सफल होता ही नहीं है। एक बार एक भक्त के यहाँ एक संत गए, उनके गुरुदेव थे सेठ जी, जो भक्त थे सेठ थे, उनके संत के पहुंचने के पर वो सेठ जी आदर सत्कार किए, भोजन पानी की व्यवस्था कर देने के लिए घर में कहा और समय हो गया, वो दुकान चले गए। सेठ के जाने के बाद कुछ देर बाद सेठानी पहुंची, प्रणाम बंदगी की और <clears throat> बंदगी प्रणाम के बाद संत कहते हैं कि कैसे हैं, स्वास्थ्य कैसे है, व्यापार बट्टा कैसे चल रहा है। सेठानी कहती है कि गुरुदेव जी, इस साल व्यापार में 50 लाख का मुनाफा हुआ है, 50 लाख का फायदा हुआ है। संत कहते हैं कि हाँ, 50 लाख का फायदा, और अभी तो सेठ जी जाने से पहले बताए थे कि 50 लाख का घाटा हुआ है और तुम कह रहे 50 लाख का मुनाफा हुआ है। सेठानी कहती है कि सेठ जी की गणित अलग है और मेरी गणित अलग है, दोनों का मैथ बिल्कुल मैच नहीं करता है। संत ने कहा ये क्या कैसी बात है भाई, मैथ तो मैथ, ए वन प्लस वन बराबर टू होता है, एक धन एक बराबर दो ही होता है, चाहे वो बच्चा कहे, चाहे सयान कहे, चाहे शिक्षक चाहे कहे या कोई भी कहे, एक धन एक बराबर दो होता है। और तुम कहते हो कि नहीं उनका मैथ अलग है, उनकी गणित अलग है।
तब सेठानी कहती है, महाराज जी, हम जो व्यापार करते हैं, हमारे यहाँ जो व्यापार होता है, हमारे पड़ोसी का भी वही व्यापार होता है। उनको एक करोड़ का फायदा हुआ है इस साल, और हम लोगों को केवल पचास लाख का फायदा हुआ है। तो इसलिए सेठ जी क्या कहते हैं, पचास लाख का घाटा है बोलते हैं, जबकि पचास लाख का फायदा, पचास लाख का फायदा हुआ है, पचास लाख का घाटा नहीं। सेठ क्या सोचते हैं कि जब उनको इसी व्यापार में एक करोड़ का फायदा हुआ है तो पचास लाख का हमारा घाटा है ना। कितना सोचने का ढंग कितना बदल गया। दूसरे के धन को जब हम देखते हैं तब लगता है हमको कि हमारा भी घाटा हो रहा है। कोई घाटा नहीं होता सज्जनों, ऐसे आदमी कभी सुखी हो भी नहीं सकता। सुख और दुख हमारा जैसा मन में आता है वैसा हम सुखी और दुखी हो जाते हैं। कहा जाता है एक बार एक सेठ जी ऐसे भोजन कर रहे थे, बाल बच्चे उसके समीप हंस हंस करके बात कर रहे थे। रात्रि का समय था, फोन आया, फोन आया, ये मोबाइल का जमाना नहीं था। फोन आया तो सेठ रिसीव किया और कहे कि कौन बोल रहा है, उसमें तो बोलना ही पूछना ही पड़ता भाई, अब तो मोबाइल में दिखाई पड़ जाता है। मोबाइल में यदि आप नंबर भी सेव नहीं किया है तो ट्यू कार लगा दीजिए तो दिखाई पड़ता है कौन बोल रहे हैं। सेठ कहे कि कौन बोल रहे हो? कहे आपका मुनीम बोल रहा हूँ। हाँ भाई बोलो क्या बात है। सेठ का <clears throat> सेठ ने कहा क्या बात है बोलो। मुनीम कहता है कि <clears throat> सेठ जी इस साल व्यापार में पचास लाख का घाटा हो गया है। अब सेठ को भोजन अच्छा नहीं लग रहा है, भोजन वहीं पर छोड़ देता है। बाल बच्चों से हंस हंस कर बात कर रहे थे, बात करना बंद कर देता है और जा कर के बिस्तर पर लेट जाता है। क्यों? उस क्योंकि मुनीम कह रहा है कि पचास लाख का घाटा हो गया है, गमगीन तो होना ही पड़ेगा भाई। कुछ देर बाद फिर फोन आया, घंटी बजी और सेठ जी पुनः रिसीव किया, फिर से फोन उठाया और <clears throat> कहते हैं कि सेठ जी बहुत बड़ी गलती हो गई, जोड़ने घटाने में बहुत बड़ी गलती हो गई, पचास लाख का घाटा नहीं हुआ है, पचास लाख का मुनाफा हुआ है।
अब सेठ जी उठे और वही बाल बच्चों को जो दूर कर दिए थे, बोलना बंद कर दिए थे, लेट गए थे, फिर हंस हंस करके बात करने लगे। तो मेरे कहने का मात्र एक ही अर्थ है कि आदमी का जो सुख और दुख है, वातावरण वही रहता है, केवल हमारी मान्यता में अंतर आने के बाद सुख और दुख में बदल जाता है। सुख और दुख कोई देते नहीं है, हमारा मन और मस्तिष्क की देन है। कई बार परिस्थितियां दुख का ही रहता है, फिर भी सुख मानता है। इसलिए हम अपने चिंतन को बदलें और जीने का ढंग को बदलें। संत जन कहा करते हैं कि जो चीजें आपको अच्छी नहीं लग रही है उन चीजों को छोड़ते जाएं, उस चीजों को छोड़ते जाएं, उसका बीज ही ना डालें तो फल आएगा ही नहीं। इसलिए हम अपने चिंतन को बदलें। जो आदमी अपने चिंतन को बदलता नहीं है वो कभी भी सुखी नहीं हो सकता है, चाहे जिस परिस्थिति में आ जाए। एक उदाहरण देकर के मैं अपनी बात समाप्त करूंगा। एक दुकानदार थे, सुबह सुबह टिफिन लेकर के अपने दुकान गया, दुकान खोला और भोजन रख दिया, सफाई किया। कुछ ही देर बाद उनके कस्टमर आने लगे और वो सारे कस्टमर, उस दिन क्या संजोग था, कुछ भी ऐसा संजोग था कि उनका कस्टमर लगातार आता रहा। उनको भोजन की बात तो छोड़िए, पानी पीने का भी अवसर नहीं मिला। पैर थक रहा था, लेकिन दुकानदार का मन में प्रसन्नता थी। पानी पीने का अवसर नहीं, भोजन करने का अवसर नहीं, बैठने का भी अवसर नहीं, पूरा थक चुका था शरीर, लेकिन उसके मन में प्रसन्नता थी। और अंतिम में <clears throat> लगभग चार पांच बजा, तब थोड़ा सा कस्टमर कम हुआ और वो भोजन किए। कहाँ उनको दो ढाई बजे भोजन करना चाहिए था, तो पाँच बजे भोजन किया। और भोजन करते करते ये सोच रहा था कि भगवान ऐसे ही रोज कृपा करना। अब समझिए वो क्या कह रहा है, भगवान ऐसे ही रोज कृपा करना।
अर्थात रोज ऐसे ही कस्टमर लाना जिससे मुझे फायदा हो। तो कहने का तात्पर्य मेरा यह कि वो दुख, चाहे भोजन का दुख हो या प्यास लगने का दुख हो, शरीर में पीड़ा हो, वो सब सारे दुख उनको दुख नहीं महसूस हो रहे थे। केवल उनका चिंतन, उनकी सोच अलग थी। शरीर में जरूर दुख हो रहा था, लेकिन वो दुख महसूस नहीं हो रहा था। क्यों? क्योंकि उनके पास कस्टमर आ रहे थे। जिस उद्देश्य से वो दुकान पर गए थे या जिस उद्देश्य से दुकान चलाता है व्यक्ति, वो उनका पूरा हो रहा था। तो आदमी ऐसे ही कुछ भी सोचता है, चाहे वह साधना के विषय में, मन को निर्मल करने के विषय में, या कहीं भी और कुछ विषय में सोचता है, तो यदि आदमी सकारात्मक सोच रखता है तो सकारात्मक सोच वाला आदमी सफल होता है और नकारात्मक सोच वाला आदमी कभी सफल नहीं होता है। सज्जनों, किसी के प्रति या अपने लिए हम नकारात्मक न सोचें। जो आदमी नकारात्मक सोचता है, जिसका हमेशा निगेटिव चीज देखता है कि अमुक ऐसे हो गए, ये गड़बड़ है, वो गड़बड़ है, वो आदमी सफल नहीं होता। हम दूसरे के भी उसमें जो अच्छाई है उतना उसको लें तो निश्चित है हमारा जीवन भी सफल होगा। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। बोलिए सदगुरु कबीर साहेब की।
प्रेम से बोलिए सदगुरु कबीर साहेब की जय। अभी हम श्री साहब जी के बहुत सुंदर विचार श्रवण कर रहे थे। अब मैं निवेदन करता हूं इसी क्रम में श्रद्धेय संत श्री कृपा साहब जी से, आप भी अपने विचार रखकर हम सबको लाभान्वित करने की कृपा करें।
मोद मंगलमय संत समाज, आदरणीय धर्म प्रेमी बंधुओं, ममतामय माताओं बहनों, इस वसुंधरा में पलने वाले प्यारे प्यारे बच्चों, मैं सदगुरु कबीर साहब की वाणी के आधार पर थोड़ी चर्चा आपके बीच करने का प्रयास करता हूँ। किसी साधक ने सदगुरु कबीर साहब से प्रश्न किया होगा, जीव को कहाँ विश्राम मिलेगा? उन्होंने उत्तर दिया, गुरु सगा और संत सगा, अंत सगा है राम। कहाँ कबीर यह जीव को तीन ठौर विश्राम। सदगुरु कबीर कहते हैं जीव को तीन ही जगह विश्राम मिलेगा और कहीं विश्राम मिलने वाला नहीं है। चाहे हम धन से संपन्न हो जाएं, पद से संपन्न हो जाएं, विद्या से संपन्न हो जाएं, हमारा शोहरत देश ही नहीं पूरी दुनिया में शोहरत बढ़ जाए, लेकिन ये सब बढ़ते हुए भी विश्राम मिलने वाला नहीं है। आज आदमी के पास सारी संपन्नता है, लेकिन अंदर अंदर विपन्नता, बाहर संपन्नता भीतर विपन्नता, बाहर सोना सोना भीतर सोना सोना, बाहर चकाचक भीतर खाली खाली। बाहर से संपन्नता है लेकिन अंदर अंदर विपन्नता। गोस्वामी जी ने भी कहा है, <clears throat> धनहीन कहे धनवान सुखी, धनवान कहे सुख राजा को भारी, राजा कहे महाराजा सुखी, महाराजा कहे सुख इंद्र को भारी, इंद्र कहे चतुरानन सुखी, चतुरानन कहे सुख विष्णु को भारी, तुलसीदास विचार कहे संतोष बिना सब जीव दुखारी। संतोष के बिना सब जीव दुखी है।
संपन्नता है लेकिन अंदर अंदर विपन्नता। रावण सब सब प्रकार की उनकी संपन्नता रही है, क्या वे सुखी रहे हैं? इंद्र सब प्रकार के सुखी, सब प्रकार के संपन्न, लेकिन वो सुखी रहे हैं। बड़े बड़े विजेता कहे जाने वाले, चाहे वो सिकंदर हो, नादिर शाह हो, हिटलर हो, क्या ये सब सुखी रहे हैं? बाहर की संपन्नता से हम सुखी हो नहीं सकते। आंतरिक संपन्नता मिलने वाली नहीं है। भौतिक पदार्थों से, भौतिक ऐश्वर्यों से भौतिक संपन्नता मिलेगी, आंतरिक संपन्नता नहीं मिलेगी। आंतरिक संपन्नता के लिए सत्संग करना होगा, धर्म के रास्ते पे चलना होगा, भक्ति के मार्ग में चलना होगा, तब हमारी जो बाहर की पिपासा है वो अंतर्मुख होगी और अंतर में ही विश्राम मिलेगा। सदगुरु कबीर कहते हैं, विश्राम तीन ही जगह मिलने की जगह है और कहीं जगह नहीं है। और हम, हम जो परिचित हैं, जो सगा, उस सगा से ही साहब उदाहरण देते हैं जिससे हमारी अच्छी समझ उसमें हो जाए। गुरु सगा और संत सगा, अंत सगा है राम। गुरु सगा है, संत सगा है और अंत में राम सगा है। और जीव को इन्हीं जगहों में विश्राम मिलने वाला है। संत और गुरु एक ऐसे सगा हैं जो हमें कभी दगा देने वाले नहीं है। और सगा तो दगा दे सकते हैं, चाहे जितना ही निकट के सगा हो, अंत में साथ छोड़ना ही छोड़ना है। जिस सगा से हम परिचित हैं वे सब सगा बीच में मिले, अंत में सब सगा छूट जाएंगे। शरीर को लो, शरीर ही भी अपना है, लेकिन शरीर साथ कहाँ देता है? अंत में शरीर छूट जाता है। और शरीर हमें कैसा दुख देता है सबको पता है। अगर रोग रोग आ जाए, फालिज मार दे, पेड़ा, पेट में पीड़ा होने लगेगी, तब कैसे लगता है? तो शरीर अपना है, लेकिन शरीर भी एक दिन हमें छोड़ देता है, दगा दे देता है। मन हमारा साथ है, मन भी हमें दगा देता है समय से। जिसको हम अपना परिवार कहते हैं, वो परिवार भी बीच में मिले, वो बीच में छूट जाएगा। किसी ने बढ़िया कहा है, बेटा भी एक दिन बांट लेगा, लड़का भी एक दिन लड़के ले जाएगा, ले लेगा। इसलिए कहा गया है, बेटा भी अमानत है वह बहू का हो जाएगा, बेटी भी अमानत है जमाई का, उसे जमाई ले जाएगा, बाटी भी अमानत है काल का, एक दिन काल खा जाएगा। अगर वासना को त्याग कर आत्म शांति को प्राप्त कर तो तुम्हारा बेड़ा पार हो जाएगा। जितने सगा है सब बीच में मिले और अंत में छोड़ देते। और यहाँ तक सगा निकट के होते हुए भी दगा भी देते हैं। सबको पता है, इतिहास में तो रंगा हुआ है। जिसको हम बेटा कहते हैं एक दिन बांट लेता है, अपनी ही संतान संताप देती है, अपना ही लड़का लड़ता है, अपना ही बेटा बांटता है, अपना ही सगा आए दिन दगा भी दे देता है। असली सगा कौन है? असली सगा वह है जो हमें अंत तक साथ दे। असली सगा है हमारा धर्म, असली सगा है वो है संत गुरु, जो हमें सच्चे राह बता करके, सच्चे ज्ञान बता करके हमें जहाँ का तहाँ अपना मुकाम में पहुँचा देते। सदगुरु कबीर कहते हैं, गुरु सगा और संत सगा, अंत सगा है राम। अंत में जीव के साथ राम ही है। संत गुरु भी राह बताएंगे, वो बीच में वो भी छूट जाएंगे, लेकिन राम अपना कभी नहीं छूटने वाला है। राम कबीर साहब राम कहते, बीजक में कबीर साहब ने पौने दो सौ बार राम राम कहे। और उनका राम दशरथ पुत्र नहीं, दशरथ पुत्र नहीं है। उनका राम निर्गुण निराकार आकाश पाताल में नहीं, उनका राम मंदिर मस्जिद गिरजाघर में नहीं, उनका राम सकारात्मक सोच है। प्राणी जगत ही उनका राम है, अंततः अपनी अंतरात्मा ही राम है। सब घट मेरा साइया सोनी सेज न कोय, बलिहारी वह पुरुष की जाघट प्रगट होए। वो राम तो सब घट में है, जो सब घट में बोलने वाला राम है, वो राम कभी छुटने वाला नहीं है। वो सबकी अपनी अंतरात्मा है। बाहर राम अगर हैं, लोग मानते हैं, छुट वो आएंगे, मिलेंगे, छूट जाएंगे। हमें ऐसा राम चाहिए, ऐसे भगवान चाहिए जो हमसे कभी जुदा ना हो, जो अपनी आत्मा अपना राम है, वो कभी हमसे जुदा, हमसे अलग होने वाला नहीं है। अपना होते हुए अनुभव क्यों नहीं होता है? कबीर साहब इस संदर्भ में भी वो कहते हैं, घूंघट का पट खोल रे तो को पीऊ मिलेंगे, घट घट में वही साई बसत है, कटुक बचन मत बोल रे। घूंघट का पट खोल रे तो को पीऊ मिलेंगे। ये घूंघट का पर्दा जब तक नहीं हटेंगे तब तक पीऊ परमात्मा अंतरात्मा का साक्षात्कार नहीं होगा। ये घूंघट क्या है? ये जो नव वधुएं जो मुख तक कपड़ा ढक के रखती उन्हें घूंघट कहा गया। तो यहाँ आध्यात्मिक घूंघट क्या है? ये अविद्या ही घूंघट है। और कहें तो अज्ञान, अज्ञान ही घूंघट है। जब तक अविद्या रहेगी, जब तक अज्ञान रहेगा। अज्ञान क्या है? जो अपने मन, अपने मन के जो विकार है, यही अज्ञान है। काम, क्रोध, लोभ, मोह, राग, द्वेष, भय, चिंता, शोक, मोह, ये अविद्या है, ये अज्ञान है। जब तक ये अज्ञान का पर्दा रहेगा तब तक आत्मा का, जीव का साक्षात्कार नहीं होगा। जैसे सूर्य जाज्वल्यमान है, लेकिन बादल आने पर सूर्य के किरणें हम तक नहीं पहुंच पाती।
ऐसे ही अविद्या है तब तक आत्मा का साक्षात्कार नहीं होगा। इसीलिए स्वामी शंकराचार्य ने कहा, प्रसन्न चित्तम परमार्थ दर्शनम। प्रसन्न चित्त में परमात्मा का स्वरूप का साक्षात्कार होता है। विशुद्ध बुद्धि परमार्थ वेदनम। विशुद्ध बुद्धि में परमात्मा का स्वरूप का साक्षात्कार होता है। और वे कहते हैं, वाही निरुद्धे मन से अप्रसन्नता मना प्रसादे परमार्थ दर्शनम तस्मिन सुदृष्टि भवबंधनाश। स्वामी शंकराचार्य कहते हैं, मन जब तक बाह्य पदार्थों से अंतर्मुख नहीं होगा तब तक मन प्रसन्न नहीं होगा। और मन के प्रसाद होने पर ही परमात्मा का स्वरूप का साक्षात्कार होता है। तस्मिन सुदृष्टि भवबंधनाश। जब पूर्ण रूप से आत्मा का साक्षात्कार हो जाता है तब भव बंधनों का नाश होता है और यही मुक्ति की बाणगी है। जब तक अविद्या रहेगी तब तक आत्मा का साक्षात्कार नहीं होगा। राम कहीं बाहर नहीं है, सबकी आत्मा है। वो आत्मा का अनुभव कब कब होगा? जब अविद्या हमारी हटेगी तब। तो मैं आपके बीच थोड़ी चर्चा की। गुरु सगा और संत सगा, अंत सगा है राम, कहे कबीर ये जीव को तीन ठौर विश्राम। बोलिए सदगुरु कबीर साहेब
की जय। अभी हम श्रद्धेय श्री साहब जी के उत्तम विचार सुन रहे थे। अब मैं निवेदन करता हूँ श्रद्धेय संत श्री गुरुशरण, गुरुभूषण साहब जी से, आप अपने उत्तम विचार से हम सबको लाभान्वित करने की कृपा करें। भाई माइक।
हेलो। ठंडी बड़ी है तो धीरे धीरे घर की तरफ वापसी है। <laughs> शीतलहरी चल रही है। गुरु कबीर साहेब की जय। काफ़ी देर से दूसरा सत्र प्रारंभ हो चुका है और हमारे पूज्य संत जनों के विचार काफ़ी कुछ सुने हैं और अभी बहुत कुछ सुनना है, इसलिए अभी आप सभी धैर्य बनाए रखें, व्यवस्थित बैठे रहें, सत्संग का पूरा लाभ लेकर जाएं। वर्ष में इस तरह का सत्संग तो एक ही बार होता है यहाँ, तो आसपास के लोगों के लिए एक बहुत सुंदर अवसर है, पूरा लाभ लें। और इसी प्रकार के सत्संग से लाभ लेने के लिए लोग दूर की यात्रा करते हैं। आप सब जानते हैं, दूर जहाँ संतजन निवास करते हैं वहाँ, चाहे वह pryagraj हो, अयोध्या हो, हरिद्वार हो, या जहाँ जहाँ संतों की जमघट है, जहाँ इस प्रकार के आयोजन होते हैं, <clears throat> जीवन कल्याणकारी बातों का विस्तार से वर्णन होता है, वहाँ लोग दूर दूर से जाते हैं और बहुत सारी चीज़ों को सीखने के लिए, जीवन में कुछ स्किल डेवलप करने के लिए तो पैसा दे करके भी लोग जाते हैं। सत्संग का आयोजन तो फ्री होता है शायद, इसलिए इसका महत्व जितना दिया जाना चाहिए उतना नहीं दे मिलता है। कबीर साहब जी ने कहा है ना, बिना दाम काम न आवे, बिना दाम के काम नहीं आता है। दाम चुकाओ तो ही महत्व का होता है। कीमत दे करके किसी चीज को हम लें। यहाँ यदि कोई टिकट लग के, टिकट कटा के आना होता, भाई जो भी सत्संग में आएगा उनको पचास रुपये देने हैं, और पचास रुपया कटा के पैसा दे करके आते तो भाई पूरा पैसा वसूलना है, पूरा देर तक रुकना है। जैसे कोई सिनेमा देखने जाए तो बीच में कहाँ छोड़ के जाते हैं, कोई नाटक देखना जा, देखने जाता है तो वो छोड़ के नहीं जाता है कि अब भाई पैसा दिए हैं कैसे बीच में चले जाएं। आप बस में बैठो और टिकट कटाओ और आधे रास्ते में जाके उतर जाओ, ऐसा तो नहीं होगा ना। पैसा दिए हैं ऐसे कैसे छोड़ देंगे? कोई कहेगा उतर जाओ, कैसे उतर जाएंगे, पैसा दिए हैं। तो पैसा दे करके उसका महत्व तो होता है, लेकिन सत्संग तो फ्री में, वो इसलिए है कि आदमी बड़ी सरलता से जीवन को समझे।
बच्चे विद्यालय और महाविद्यालय में पढ़ते हैं तो वहाँ भी फीस देते हैं, तब वो बातें पढ़ाई जाती है। यहाँ पर जो फीस है वह क्या है? बड़े धैर्यपूर्वक विनम्रता और शालीनता से जो कुछ कहा जाए उसे श्रवण किया जाए और जो कुछ सुना जाए उसे जीवन में धारण करने का अभ्यास किया जाए, क्योंकि जानना और न करना न जानने के बराबर है। जानना और न करना, जाने कि यह करना है यह नहीं करना है, लेकिन जो जाना गया है उसको किया नहीं जा रहा है, तो क्या कहा है? वो न जानने के बराबर है। जैसे कई बार ये उदाहरण दिया जाता है कि एक आदमी है, पुस्तक पढ़ना नहीं जानता, और एक दूसरा आदमी है जो पुस्तक पढ़ना जानता तो है लेकिन पढ़ता नहीं है, तो दोनों में तो अंतर नहीं है। फिर पढ़ना जाने लेकिन पढ़े तब वो महत्व का है, तब अंतर है। और जो पढ़ना नहीं जानता वो तो पढ़ना नहीं जानता इसलिए नहीं पढ़ता, लेकिन जो पढ़ना जानता है वह भी नहीं पढ़ता, तो उनका भी स्तर कहाँ का है? न पढ़ना, न पढ़ने वाले समान। ऐसे ही एक आदमी है जो सत्संग जाता ही नहीं है, सत्संग में कभी वो साधु संगत और सत्संग के संपर्क में आया ही नहीं, इसलिए उसे जीवन कल्याणकारी बातें, साधना की बातें, भक्ति ज्ञान वैराग्य की बातें और व्यवहार की पवित्रता के बातें वो नहीं जानता है, सुना ही नहीं है, ना इस प्रकार की पुस्तकों को पढ़ा है, अर्थात उन्हें इस संबंध में कोई नॉलेज नहीं है, ज्ञान नहीं है। तो फिर जो आसपास के लोगों से सुना, आसपास के लोगों को देखा करते हुए, चाहे घर वालों को हो, चाहे पड़ोसियों को हो, चाहे परिवार और रिश्तेदारों को हो, देखा कि ऐसे हो, ऐसा करता है कोई आदमी तो वैसा करना चाहिए, कोई गाली देता है तो गाली दे देना चाहिए, कोई अपमान करता है तो अपमान कर देना चाहिए। रास्ता में चल रहे हों और किसी के सुंदर कोई फल है किसी की बाड़ी में तो फल तोड़ दो, क्योंकि औरों को भी तोड़ते देखे हैं। तो वो दूसरों को देखते जाते हैं, बस वैसे ही व्यवहार अपने में लाते जाते हैं। अब उनके जीवन में समझ नहीं आता है कि ये गलत है कि सही है, नहीं पता चलता है। अच्छा, पकड़े गए, पीटे गए, अपमानित हुए, अरे ये तो होते रहता है ना, इसमें कौन बड़ी बात है।
लेकिन जब कोई सत्संग में आता है तो उन्हें समझ में बात आती है, नहीं ये जीवन जीने का तरीका नहीं है, और है तरीका अलग है। इसको ये ऐसा नहीं किया जाता है, ऐसा नहीं बोला जाता है। ये सारी चीजें जब वह सत्संग में सीखता है तो सीख तो लिया, लेकिन वैसे ही है जैसे नहीं सीखे के समान। लेकिन जब सीखा गया, उसके लिए अभ्यास किया जाएगा, प्रयास किया जाएगा, तो जीवन में बदलाव दिखेगा। यहाँ आकर के सुने कि साहेब कहते हैं, सदगुरु कबीर कहते हैं कि अच्छा कहते क्या, यही थोड़ी सुनते हैं, जगह जगह वो पंक्ति लिखी हुई आप पढ़ते भी हैं, शायद स्कूल की पुस्तक में भी पढ़े होंगे। बहुत सरल सी बात, ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा खोए, औरन को शीतल करे आप ही शीतल होए। बस इतनी सी बात है। अब, अब ये पंक्ति तो है, अब इसको क्या करना है, अब यह मेरे जीवन का हिस्सा हो जाए। क्या कह रहे हैं साहब, ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा, मन में अहम भाव रख करके न बोलो। यदि वैसा रखोगे तो फिर वो शब्द जब अहंकार में लिपटा हुआ शब्द निकलेगा तो सामने वाले को तकलीफ होगी, आपको भी सुकून नहीं मिलेगा। तो साहब कहते हैं कि तो बोलना कैसे है ये भी बता देते हैं, ये न बोलो मतलब यह न करो। अच्छा तो करो क्या, वो भी बताते हैं। साहब कहते हैं कि औरन को शीतल करे, दूसरों को शीतलता पहुंचाए। ऐसा ना हो कि आप बोलें और आग लग जाए। यहां कहते भी नहीं है, उनकी बातें सुन के बस मुझे आग लग गई। होता है ना, कभी-कभी कहते हैं, ऐसा बोलते हैं कि बस आग लग जाती है। तो आग लगने का मतलब वही है, अंदर में बिल्कुल उद्विग्न हो जाना, परेशान हो जाना। मतलब इस ढंग से बातें कह दें जिससे आदमी सामने वाला परेशान हो जाए। अच्छा, इस भाव से ही कहा गया है, साहब वही कहते हैं ना, इस भाव से ही कहा गया है कि सामने वाले को तकलीफ मिले, उनको दुख हो, आहत हो, ये सोचकर ही कहा गया है। तो क्या होगा, अब कोई सामने वाला बहुत ही परिपक्व और साधना परायण हो तो उनके शब्दों का प्रभाव नहीं पड़ेगा, ये हो सकता है।
लेकिन कोई आदमी लगातार किसी को ऐसे शब्दों का बौछार करता रहे तो एक साधक और साधना परायण भी आ, उसको पसंद नहीं आएगा, वो अच्छा नहीं लगेगा और यह चाहेगा कि ऐसे लोगों से दूर रहो, ऐसे लोगों से दूर रहो, क्योंकि इनके मुंह में तो जहर है, ठीक नहीं है। और लगातार कोई चाहेगा कि हमारे ऊपर जहर उगले, कोई ज़रूरत नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं है। क्योंकि मान लो हो सकता है उससे उनका फर्क न पड़े, ये हो सकता है, लेकिन वह जो उसको सहने में, या कहना चाहिए कि उस जब तक वो सुनता है तब तक के वह कम से कम अपना काम तो नहीं कर पाएगा, विकास का काम तो नहीं कर पाएगा, आध्यात्मिक विकास तो काम तो नहीं कर पाएगा। इसलिए हम यदि ये मान करके चलें कि नहीं भाई मुझे तो ऐसा नहीं बोलना है। अच्छा क्यों नहीं बोलना है? इसलिए नहीं बोलना है कि जब कोई दूसरा ऐसा बोलता है तो मुझे तकलीफ होती है, ये मुझे अनुभव है। जब मुझे ये पता है कि दूसरों के इस प्रकार के गलत शब्द बोलने से तकलीफ होती है, इसका मतलब है सामने वाले को भी तकलीफ होती है। साहब ने कहा ना, जैसा बन है आपना वैसा बन है और मन के विषय में कहा उन्होंने कि जैसा मेरा मन का जंगल है वैसे दूसरों का भी है। अर्थात मैं आदमी यदि कोई ठीक से निरीक्षण करे तो अपने जीवन को पढ़ने लग गया ना तो दूसरों के भी जीवन को पढ़ने लग जाता है। अपने मन के बारे में जानने लगा तो लगभग उसी आसपास में वो दूसरों को भी जानने लग जाता है कि भाई मनुष्य की ये ढंग है, मनुष्य में इस प्रकार के विचार आते हैं, ऐसी परिस्थिति में ऐसे विचार चलते हैं, ये एक स्वाभाविक सा मन का नियम है। तो समझ लेगा कि इसका मतलब औरों के मन में भी ऐसा चलता होगा, ऐसा चलता होगा। तो अपने में जब घटे तो ये समझो दूसरों में भी। जब हमसे गलती हो जाती है, हमसे गलती हो जाती है, तब हम क्या कहते हैं, मेरी गलती को लोग क्षमा कर दें। अच्छा, तो दूसरे के मन भी यही चलता है। दूसरे के मन में क्या चलता है, जब गलती हो जाती है तो क्या समझता है, मेरी गलती क्षमा कर दी जाए, मेरी गलती क्षमा कर दी जाए। जब ये गलती हो गई तब ये मैं समझ लूं कि दूसरे आदमी से भी गलती हो सकती, हो जाती है, तब क्या करना, प्रहार नहीं करना है, प्रहार नहीं करना है। क्या देखना है कि भाई आदमी है, इतना परिपक्व नहीं है और गलतियां होती रहती हैं, इसलिए उन्हें क्षमा कर दें।
संभव है यदि आप में और अधिक परिपक्वता है तो आप उन्हें एक सही रास्ता बता सकते हैं, वो भी सरलता से। देखिए, कभी-कभी किसी को हिदायत देते हैं उसमें भी बड़ा अंतर है। हिदायत इस भाव से देते हैं कई बार कि उसको वो अपमानित महसूस करे, मतलब सबके बीच उन्हें जलील करना चाहेंगे, उनके दोषों को का वर्णन करना चाहेंगे, मतलब उन्हें अपमानित करें, इसलिए ये कह रहे हैं। तो सामने वाला भी फिर उसके मन में भी अकड़ भाव जग जाता है, क्योंकि ये अकड़ का ही तो लक्षण है कि आप उनके इस प्रकार से अपमानित करने की चेष्टा कर रहे हैं, कष्ट देने के। लेकिन जब आपके मन में हित का भाव होता है और उन्हें सुधार का भाव, उनके प्रति सुधारात्मक भाव हुआ कि नहीं इनका भला हो, तो उसके बाद देखिए पहले क्या हुआ, भीतर में क्या विचार आया, इनका भला हो, कुछ ऐसी बात इन्हें बता दी जाए और ये सुधर जाए, इनका भला हो। अब इस भलाई के भाव से जब बोलेंगे तो आदमी निश्चित रूप से ग्रहणशील हो जाएगा। क्योंकि मैंने कहा ना, हम जो शब्द निकालते हैं तो निरंतर शब्द नहीं निकलता है, वो शब्दों के ऊपर में जैसे कोई, आ, कड़वी गोली होती तो कड़वी गोली के ऊपर में शुगर कोटेड होता है, है ना, शुगर कोटेड होता है। ऐसे ही शब्दों के ऊपर में लेयर चढ़ता है, लेमिनेशन, जैसे, आ, पुस्तक के कवर में लेमिनेशन चढ़ाया जाता है। आजकल तो आप सभी जानते हैं, कोई आईडी होती ना, आईडी में भाई इसको लेमिनेट कर दो, एक मतलब ऊपर से प्लास्टिक कोटेड कर दो प्लास्टिक से, ताकि ये पानी वगैरह भीगे ना, जल्दी खराब ना हो। ऐसे ही अंदर की भावनाएँ हमारे शब्दों पर लेयर चढ़ा देते हैं। अच्छा भाव है तो शब्दों में अच्छा लेयर चढ़ गया, मतलब एक सुंदर और सकारात्मक हितैषी भाव वाला। लेकिन उसी अंदर का भाव में प्रदूषण है, दूषित है, अंदर में कालुष्यता है, मतलब अपमानित करने का भाव है, तो वो शब्द निकलेगा ना तो उस शब्द में वो ऐसा लिपटा हुआ रहेगा। मतलब लिपटा हुआ भी कहना सही नहीं है, वो समाये हुआ, जैसे आ, रसगुल्ला होता है ना, रसगुल्ला, रसगुल्ला में जैसे चीनी या जलेबी में जैसे चीनी समा गए है बिल्कुल, वो तो प्रोत है। ऐसे ही उस शब्द में वो भाव बिल्कुल अंतरंग पिरोया होता है। और हम सभी जब शब्द किसी के अंदर से आता है ना, तो भीतर वाला ये समझ लेता है कि ये किस ढंग से कह रहा है।
किस ढंग से। तो कोई हितैषी भाव से कोई कह रहा होता है तो आदमी विनम्र होता है और सुधार के लिए भी सोचता है, बहुत सही है, कितने हमारे हित के लिए उनकी बातें हो रही है, ये होता है। तो कहने का मतलब यह हुआ, अपने जीवन के क्रियाकलापों को जान करके, अपने अंतर को जान करके दूसरे के भी अंतस को देखो से शत प्रतिशत तो समझना मुश्किल है, और कई लोग तो जब छिपाने लगते हैं तो और कठिन हो जाता है। और कहते हैं ना कि सच्चे लोगों को समझना सरल है, लेकिन जो आ, कुटिल है, कुटिल थोड़ा कठोर शब्द हो गया, लेकिन जो सच्चे नहीं हैं ऐसे लोगों को जिनका चौड़ा टेढ़ा मेढ़ा है व्यवहार, ऐसे लोगों को समझना बहुत कठिन, क्योंकि वो अपने को भीतर से बदलने में बड़े वो माहिर हो जाते हैं। यद्यपि ये बहुत लंबा समय नहीं चलता, ये भी सच है, क्योंकि कोई भी मुखौटा कब तक चलेगा, कब तक के मुखौटा लगाए रहोगे? अंत में जहां लंबा संबंध होता है वहां तो खुल जाता है। गुरुदेव जी ने लिखा है बीजक व्याख्या में कि सोना के कसे और मनुष्य के बसे परखा जाता है। कहते थे सोना के कसे और मनुष्य के बसे। सोना को कैसे जानोगे कि खरा है कि खोटा है? खरा खोटा पता चलता है कसौटी में कसने से। अच्छा, मनुष्य के बारे में कैसे जानोगे? बसो, साथ रहो, क्योंकि कोई कुछ समय के लिए मिला, जैसे आप हम सभी यात्रा में मिलते हैं, ट्रेन की यात्रा, बस की यात्रा, तो कुछ देर के लिए मिले तो अच्छा ही व्यवहार करता है आदमी। ऐसा नहीं है कि शुरू से ही अपना, कुछ लोग तो होते हैं थोड़ा सा बहुत जल्दी अपना जो गलत व्यवहार को प्रकट करने लग जाते हैं, लेकिन फिर भी शालीनता बरती जाती है। थोड़ी देर का संबंध है, काहे को उलझना, और बट सरलता से बातचीत कर लो, आगे निपट लो। थोड़ी बहुत उनकी असावधानी हो भी गई, अच्छा चलो ठीक है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ये हम कर लेते हैं। लेकिन जब उनके साथ लंबा समय रहना हो तब तब कठिन है फिर। तब ये फिर आप जो वहां पर सहनशील बन रहे हैं, विनम्र और शालीनता का व्यवहार कर रहे हैं, तो फिर ये लंबे समय के बाद में क्या कर पाते हैं? यदि कर पाते हैं तो ही आपकी असली परीक्षा वहीं पर आप समझें कि असली रूप प्रकट हुआ। यही कहते जब लंबे समय तक किसी के साथ रहो तो पता चलता है कि आदमी खरा है कि खोटा है। साहब जी पधार रहे हैं, बोलिए सदगुरु देव की जय।
साहिब सुबह तो कहा था आगे बढ़ के बैठो कह के, अब तो कहूँगा पीछे जाओ और पीछे जाओ, वहाँ तक जाओ जहाँ तक दीवार है। <laughs> बैठना ही तो है, चाहे वहाँ बैठो तो भी उतना, यहाँ बैठो तो भी उतना। आप कहेंगे तो फिर क्यों आगे बढ़वा रहे हैं, वो बता दिया था क्यों आगे बढ़ा रहे हैं। <laughs> बैठ जाओ। बहरहाल जिनको अपना स्थान परिवर्तन का मन न हो तो बैठ जाएं, बैठ जाओ। हाँ, घर जाने का भी समय हो गया है। हाँ, आगे बार एक समय हो गए तो चला गए। <laughs> अभी तो टाइम है बहुत अकन ले। ठीक है, भजन वगैरह होगा तो गाएं, ये तो बातें हो गई पूरी। हाँ हाँ,
प्रेम से बोलिए सदगुरु कबीर साहेब की जय। परम पूज्य गुरुदेव जी को सुनने से पहले एक भजन सुनते हैं। ठीक।